Incredible Success में आपका स्वागत है। आज हम लोग 15 फरवरी से 21 फरवरी तक के Jharkhand से related most important current affairs को देखेंगे, जो JPSC, JSSC और Jharkhand में आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, कहाँ हैं आप लोग? जल्दी से हमारे चैनल Incredible Success के साथ जुड़ जाइए। अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चलिए बिना देर किए हुए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आपके सामने पहला सवाल, परमवीर सृजन सम्मान से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B, doctor Rajni Sharma Chanda. Delhi के हिंदी भवन में देश के 21 परमवीर चक्र विजेताओं की सर्वोच्च वीरता का अंतर्राष्ट्रीय काव्य ग्रंथ भारत के 21 परमवीर का लोकार्पण संपन्न हुआ है, जिसमें डॉक्टर रजनी शर्मा चंदा को यह पुरस्कार परमवीर चक्र विजेता अल्बर्ट एका के शौर्य का बखूबी विवरण के लिए मिला है। ओके फ्रेंड्स, बाकी के ऑप्शंस को देख लेते हैं। विनय रंजन को हाल ही में C H R O of the award मिला है, C H R O of the year award. Doctor Rajneesh Bariyar को पांचवें आस्था नेशनल अवार्ड और श्रुति कुमारी को कोरोना वॉरियर अवार्ड। फ्रेंड्स, ये तीनों अवार्ड मैंने पिछले वीक्स के वीडियो में बताया था, अगर आपने देखा होगा तो आपको अच्छे से याद होगा, और अगर आपने नहीं देखा है तो इसके फुल डिटेल्स के लिए आप वो वीडियो देख लें, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस क्वेश्चन का right answer option B, doctor Rajni Sharma Chanda. अगला सवाल, जेएससीए द्वारा आयोजित महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट प्रतियोगिता में कुल कितनी टीमें शामिल हुई हैं? तो इसमें टोटल पांच टीमें शामिल हुई है। Ranchi Roses, Jamshedpur Jasmine, Dhanbad Daffodils, Dumka Daisies और बोकारो ब्लॉसम्स। इसका आयोजन 14 फरवरी से शुरू किया गया है, जो कि 25 फरवरी तक चलेगा, जिसमें टोटल पांच टीमें शामिल है। Option C will be right answer. 17 February को अमर शहीद हुए वीर बुद्धू भगत की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो सौ उनतीसवीं, ऑप्शन ए। इनका जन्म 17 फरवरी सत्रह सौ बानवे ईस्वी को रांची के सीलागाई नामक गांव में हुआ था और इनका संबंध लड़का आंदोलन से है। ओके फ्रेंड्स, आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला सवाल, किस जिले में Jharkhand हाईकोर्ट की खंडपीठ स्थापित की जाएगी? तो अब तक Jharkhand में हाईकोर्ट की प्रधान पीठ रांची में है और इसका कोई भी खंडपीठ नहीं है, तो अब दुमका में खंडपीठ बनाया जा रहा है। Jharkhand की उपराजधानी दुमका में Jharkhand हाईकोर्ट की खंडपीठ गठित की जाने वाली है, जिसकी मंजूरी हेमंत सोरेन के द्वारा दे दी गई है। दुमका आया है तो दुमका का स्थापना 1855। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला सवाल, Jharkhand सरकार ने मोबाइल मल न्यूट्रिशन ट्रीटमेंट वैन की शुरुआत किस जिले में की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चतरा।
Jharkhand का प्रवेश द्वार चतरा में कुपोषण की गंभीर समस्या को देखते हुए मुख्यमंत्री के द्वारा इस योजना की शुरुआत चतरा जिले से की गई है। ओके फ्रेंड्स, चतरा का स्थापना 29 मई 1991। आप लोग सारे जिले का स्थापना दिवस जरूर याद रखें। Jharkhand के किस क्रिकेटर को 2021 में होने वाले आईपीएल में खरीदा गया है? तो यह उत्कर्ष सिंह को खरीदा गया है किंग्स इलेवन पंजाब के द्वारा। आईपीएल के ऑक्शन लिस्ट में Jharkhand के तीन खिलाड़ी शामिल थे, वरुण एरॉन, अजय सोनू और उत्कर्ष सिंह, जिसमें उत्कर्ष सिंह को किंग्स इलेवन पंजाब ने 20 लाख रुपए में खरीदा है। उत्कर्ष सिंह एक ऑलराउंडर खिलाड़ी है। तो इस क्वेश्चन का right answer option A Utkarsh Singh. Next question, हाल ही में जिंदल पावर लिमिटेड का चेयरमैन किन्हें बनाया गया है? तो हाल ही में जिंदल पावर लिमिटेड का चेयरमैन कोल इंडिया के पूर्व अध्यक्ष ए के झा, अनिल कुमार झा को बनाया गया है। ए के झा महानदी कोलफील्ड लिमिटेड के सीएमडी भी थे और सीसीएल में भी पदस्थापित रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन का right answer option A A K Jha. बाकी के ऑप्शंस को भी देख लेते हैं। देवेंद्र कुमार तिवारी, इन्हें हाल ही में निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है। डॉक्टर वासुदेव को हाल ही में सीआईपी के नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है और नीरज सिन्हा, इन्हें डीजीपी नियुक्त किया गया है, ये भी मैंने बताया है। Jharkhand के किस जिले में ग्यारहवें हॉकी राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सिमडेगा। सिमडेगा का स्थापना 30 अप्रैल 2001 ईस्वी। Jharkhand के सिमडेगा में 10 मार्च से सिमडेगा के एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में इसका आयोजन किया जाएगा, जो कि 10 से 18 मार्च तक चलेगा और इसका उद्घाटन Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन के द्वारा किया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट सवाल, Jharkhand के किस खिलाड़ी का चयन अंडर टी अंडर ट्वेंटी भारतीय फुटबॉल टीम में किया गया है? तो Jharkhand की गुमला निवासी सुमति उरांव का चयन अंडर ट्वेंटी भारतीय फुटबॉल टीम में किया गया है। सुमति उरांव Jharkhand की एकमात्र खिलाड़ी है जिनका चयन टीम इंडिया के लिए हुआ है। इनसे पहले 2017 में उड़ीसा नेशनल टीम में, 2019 में अंडर 17 भारतीय फुटबॉल टीम और अब इंडिया महिला फुटबॉल सीनियर टीम का हिस्सा बन रही है। और ये अंडर 20 भारतीय फुटबॉल टीम, सॉरी अंडर 20 महिला फुटबॉल मैच का आयोजन 21 फरवरी से किया जा रहा है तुर्की में, ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला सवाल, India Australia circular economy hackathon 2021 में Jharkhand के किस कॉलेज को पहला स्थान मिला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये Jharkhand और नेशनल दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का right answer IIT ISM Dhanbad.
India Australia circular economy hackathon 2021 में भारत और ऑस्ट्रेलिया में लगभग 1000 से अधिक टीमों ने हिस्सा लिया था, जिसमें भारतीय छात्रों की श्रेणी में आईआईटी एसएम धनबाद के छात्र विजेता बने हैं। नेक्स्ट सवाल, Jharkhand के किस शहर में अंडर 15 नेशनल कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा देवघर। देवघर का स्थापना 1 जून 1981। ओके फ्रेंड्स, तो अंडर 15 नेशनल कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन देवघर में किया जाएगा। टोक्यो में आयोजित होने वाले ओलंपिक से ठीक पहले Jharkhand राष्ट्र स्तरीय कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन जून में किया जा रहा है बाबा नगरी देवघर में। और इससे पहले 8 साल पहले देवघर में आयोजन हुआ था 2012 में लंदन ओलंपिक से ठीक पहले। ओके फ्रेंड्स, और इस चैंपियनशिप में देश भर में 1300 से अधिक पहलवान भाग लेंगे। अगला सवाल, नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज प्रतियोगिता के तहत देश के 25 शहरों में Jharkhand का कौन सा शहर शामिल है? तो स्मार्ट सिटी मिशन आवास तथा शहरी कार्य मंत्रालय ने नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज प्रतियोगिता की घोषणा की गई है, जिसके तहत देश भर में 25 शहरों को शामिल किया गया है और उस 25 शहरों में Jharkhand का रांची शहर शामिल है। तो इस क्वेश्चन का right answer option A Ranchi. Nurturing neighbourhood challenge प्रतियोगिता बीबीएलएफ और डब्ल्यूआरआई इंडिया की तकनीक साझेदारी से शुरू की गई है और यह चैलेंज 3 साल तक चलेगा। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, हाल ही में एम रामा जोइस का निधन हो गया है, उन्होंने किस किस रूप में कार्य किया है? तो प्रख्यात कानूनीविद एम रामा जोइस Jharkhand के राज्यपाल रह चुके हैं। यह Jharkhand के राज्यपाल 15 जुलाई 2002 से 11 जून 2003 तक रहे हैं। यह बिहार के राज्यपाल भी रह चुके हैं और पंजाब व हरियाणा उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं, जिनकी मृत्यु 89 वर्ष की आयु में हो गई है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। Okay friends, next question, Sumerai Tete की जीवनी पर प्रकाशित बुकलेट का विमोचन किनके द्वारा किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड। तो इस पुस्त-, इस बुकलेट का विमोचन हेमंत सोरेन के द्वारा किया गया है, Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन के द्वारा। 2002 मैनचेस्टर कॉमनवेल्थ गेम्स की गोल्ड विजेता और ध्यानचंद अवार्ड से सम्मानित भारतीय महिला हॉकी टीम की पूर्व खिलाड़ी सुमेराई टेटे की जीवन पर आधारित बुकलेट तैयार किया गया है। यह बुकलेट सरोजनी लकड़ा के द्वारा तैयार किया गया है। इस बुकलेट में सुमेराई के जन्म से लेकर भारतीय हॉकी टीम के सफर, उनके संघर्ष और उन्हें मिले पुरस्कारों का विस्तृत जानकारी है। फ्रेंड्स, आपको ये क्वेश्चन, ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सुमेराई टेटे किस क्षेत्र से संबंधित है। तो ओवरऑल ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल और आज का लास्ट सवाल, विजय हजारे ट्रॉफी में किस टीम ने जीत हासिल की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर और कोई नहीं, हमारा अपना राज्य Jharkhand. विजय हजारे ट्रॉफी के इतिहास में Jharkhand टीम ने सबसे बड़ी जीत दर्ज की है। Jharkhand ने 324 रनों से, कितने? 324 रनों से मध्य प्रदेश को हराकर यह रिकॉर्ड बनाया है। Jharkhand के कप्तान ईशान किशन, जिनका चयन मार्च में होने वाले इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी के लिए भारतीय टीम से हुआ है, ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। ओके फ्रेंड्स, ये थे 15 फरवरी से 21 फरवरी तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs. जनवरी मंथ के Current Affairs को भी आपको जल्द ही मिल जाएंगे। आपको वो एक वीडियो में दी जाएगी, अगर वीडियो लंबा हुआ तो दो वीडियो में कर दिया जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो वीडियो को आप लोग लाइक कर लें, अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें इसके द्वारा हेल्प मिल सके। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इस बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इस चैनल के द्वारा जो भी वीडियो अपलोड की जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। Okay friends, thank you for watching this video. Take care till the next session. Bye.